अच्छा जी, अस्सलाम वालेकुम। पार्ट थ्री स्टार्ट करते हैं। हमने बात की थी कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के एनालिसिस को तीन तरह से किया जाता है। हॉरिजॉन्टली एनालाइज किया जाता है, वर्टिकली किया जाता है, और फिर रेशो एनालिसिस की बात हमने शुरू की थी। रेशो एनालिसिस के अंदर हमने प्रॉफिटेबिलिटी रेशोज पढ़ी हैं। प्रॉफिटेबिलिटी रेशोज दस थी, दस दस बना ली थी ना हमने, ठीक है। वैसे अगर ब्रॉड कैटेगरी देखें तो सबसे पहले है प्रॉफिट ओवर सेल रेशो, दूसरी कैटेगरी है एक्सपेंस ओवर सेल रेशो, तीसरी कैटेगरी है वो इन्वेस्टर्स की हैं रेशोज। वैसे तो कैटेगरी तो वो बनती है, लेकिन मैं उसको यूँ अलग, बाकी चार को अलग रख लेते हैं, बल्कि हम तरतीब से ही कर लेते हैं। सबसे सबसे पहले हमने देखा था gross profit over sale ratio, GP ratio इसको कहते हैं। फिर operating operating profit over sale ratio, PBIT वाली, फिर net profit over sale ratio, ठीक है। हमने क्या कहा था जी कि ये रेशो क्या बताती है कि कंपनी is earning rupees इतने ऑफ जीपी नेट प्रॉफिट, जो सा प्रॉफिट भी यूज़ किया है, कंपनी is earning rupees इतने ऑफ प्रॉफिट पर रुपी हंड्रेड ऑफ सेल, ठीक है। फिर हमने कहा था जीपी के बारे में बात क्या करेंगे, जीपी रेशो इवेल्युएट करती है ऑपरेशनल परफॉर्मेंस, इतनी ज़्यादा होनी चाहिए जीपी रेशो कि ये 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 पॉइंट्स ऐसे लिखे हो ना, छः छः पॉइंट्स जितने जहाँ छः नंबर लगे हैं, मैंने आपके कल नोट्स में देखना है कि आपने उसमें छः लिखे हैं या नहीं लिखे, और कुछ बच्चों को सैंपल बेसिस पे चेक भी करूँगा कैसे लिखा है, ठीक है, क्योंकि ये टॉपिक ऐसे ही है, इसके नंबर रेशो कैलकुलेट करने के तो अगर बारह नंबर का सवाल है, शायद चार नंबर का सवाल, चार नंबर जो रेशो कैलकुलेट करने के और आठ नंबर इंटरप्रिटेशन क्यों। सो प्लीज़ ये करना है जैसे कह रहा हूँ, ठीक है। तो ये रेशोज बताती हैं कितने रुपए कमाए कंपनी ने पर रुपी हंड्रेड ऑफ सेल, कितने रुपए ऑफ प्रॉफिट, ठीक है। जीपी रेशो ऑपरेशनल परफॉर्मेंस बताती है, इतनी सफिशिएंट होनी चाहिए कि सारे एक्सपेंसेस कवर करके कुछ प्रॉफिट बचा दे इन्वेस्टर्स को, और इन जनरल ये हाई हो तो बेहतर होता है, और यूज़फुल है इसको जीपी रेशो को और नेट प्रॉफिट रेशो कंपेयर करना। कैसे कि अगर जीपी रेशो हायर थी और नेट प्रॉफिट रेशो लोअर है तो मतलब ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस ज़्यादा हैं। फिर आपने कहा था कि it is better to compare these results industry average and entity's own performance over the year. फिर हम आगे बढ़े, हमने कहा कॉस्ट यानी एक्सपेंस ओवर सेल रेशो भी होती है, एक्सपेंस ओवर सेल रेशो, ठीक है। कौन कौन से एक्सपेंसेस हैं, कॉस्ट ऑफ सेल है, सेलिंग है, एडमिन है, इनका कंपैरिजन हम करते हैं। ये रेशोज हैं, एक्सपेंस रेशोज हैं, ये बताती हैं पर रुपी हंड्रेड ऑफ सेल कौन सा एक्सपेंस कितना था, ठीक है। तो हमने ये कंपनी हैज इनकर्ड रुपीज इतने एक्सपेंस पर रुपी हंड्रेड ऑफ सेल, इसका मतलब ये होता है, ठीक है ना जी। तो ये चूंकि एक्सपेंसेस हैं तो ये जितना कम होंगे उतना प्रॉफिट ज़्यादा होगा, तो ये लोअर is better है, ठीक है। तो हमने ये बात की थी। उसके बाद मैंने कहा था बस ये पहला पॉइंट लिख के, फिर दूसरा पॉइंट क्या है, cost of sale over sale ratio normally do not change with change in output, change in sale, but selling admin admin expense normally ratio normally changes, ठीक है। उसके बाद lower the ratio better it is, और this ratio help management in controlling Expenses and estimated future expenses, ठीक है।
सर इसके साथ वही आपने वो बताया था उससे तो
अच्छा जी, इसके बाद ये तो हो गई थी expense, profit over sale ratio और एक्सपेंस ओवर सेल रेशो, ठीक है। फिर हम आगे आगे, ये है जी एसेट टर्नओवर रेशो, जिसको अगर यूँ लिख दे तो फॉर्मूला याद करने की भी ज़रूरत नहीं होती, sales over capital employed ratio, ठीक है। This measures the amount of sales achieved during the, छोड़ो सारी बातें आपने घर पे पढ़नी है एक बार लाजमी, ठीक है। मैंने इसका फॉर्मूला बताया, sales over average capital employed multiply by hundred नहीं करना, ये टाइम्स में आंसर देती है। ये रेशो बताती है एक रुपया अगर कैपिटल एम्प्लॉयड यानी बिजनेस में फेंकें तो कितने रुपए की सेल जनरेट, कितने रुपए की सेल जनरेट होती है एक रुपए के अगेंस्ट, ठीक है। तो कहीं लिखा है, हाँ ये लिखा है, AL is generating rupees 3.39 of sale per rupee one invested in business. This ratio tells how efficiently company is converting its assets into sale. हालाँकि नीचे कैपिटल एम्प्लॉयड पड़ा था, मुर्तजा ने बोला भी था, कहाँ गया मुर्तजा, बोला भी था कि सर ये कैपिटल एम्प्लॉयड है, आप कह रहे हैं कन्वर्टिंग एसेट्स इनटू सेल, या इन्होंने लिखा हुआ है organisation assets are generating sales, तो मतलब क्या है? मतलब ये है कि कैपिटल एम्प्लॉयड भी एक तरह के, मेरा जुमला याद है, कैपिटल एम्प्लॉयड भी एक तरह के एसेट्स ही होते हैं अगर करंट लाइबिलिटीज को माइनस कर दें, तो इसलिए हम ये बात कह रहे हैं, ठीक है। अब this ratio tells how efficiently company is converting its assets into sale, ये मैंने लिखवा दिया, ये लिख लो, ये लिख लो जो आपको अच्छा लगे। ये दूसरा पॉइंट होगा इस रेशो में जब मैं कल चेक करूँगा। अहमद तुम्हारा रजिस्टर, ओके। और age of company's assets play an important role, so this must also be taken into account while interpreting the ratio. क्या मतलब? जो नए एसेट्स वाली कंपनी होगी उसके एसेट्स कम डेप्रिशिएट हुए होंगे तो बुक वैल्यू उनकी ज्यादा होगी ना। अब बुक वैल्यू डिनोमिनेटर में नहीं आती, इसके डिनोमिनेटर में क्या पड़ा है? ये कैपिटल एम्प्लॉयड, एक तरफ कैपिटल एम्प्लॉयड दूसरी तरफ एसेट्स यही होते हैं ना, बोलो बैलेंस शीट टैली होती है ना, बोलो। तो जितने कैपिटल एम्प्लॉयड ज्यादा है मतलब उस तरफ उतने एसेट्स ज्यादा ही होते हैं, ठीक है। अगर डिनोमिनेटर ज्यादा है तो ये कम होगा, डिनोमिनेटर ज्यादा तो ये कम। अब same company, same sale, same performance, लेकिन एक के एसेट्स न्यूअर हैं तो उनकी बुक वैल्यूज ज्यादा हैं दूसरे से, तो फिर गड़बड़ हो गई ना बेचारों के साथ जिनके नए एसेट्स थे, ठीक है। तो ये वाला एक पॉइंट लिख देना है हमने, ये पॉइंट लिखेंगे रोब पड़ जाएगा। Age of company's assets play an important role, so this must also be taken into account while interpreting this ratio. अब आपके जहनों में ये ख्याल आएगा कि अगर ये बात एवरेज कैपिटल एम्प्लॉयड वाली रेशो के अंदर लगी है यहाँ पे, तो यहाँ पे भी तो एवरेज कैपिटल एम्प्लॉयड था, ठीक है, तो यहाँ पे भी तो ये रेशो हो सकती है, आ, ये इंटरप्रिटेशन हो सकती है, तो बिल्कुल हम इसको इधर ले आए और यहाँ पे मैंने कर दिया पॉइंट नंबर सिक्स।
बात समझे हो? और यहाँ पे भी तो डिनोमिनेटर में कैपिटल एम्प्लॉयड नहीं पड़ा हुआ। तो बोलो, अगर उधर पड़े हुए कैपिटल एम्प्लॉयड को आप कह रहे हो कि ये जिसकी एज ज़्यादा होगी उसका कैपिटल एम्प्लॉयड ज़्यादा है एसेट्स का, जिसकी एज कम है, नए एसेट्स हैं उसका कैपिटल एम्प्लॉयड ज़्यादा है, एसेट ज़्यादा, कैपिटल एम्प्लॉयड ज़्यादा, तो वो रेशो कम आएगी, असर पड़ता है, तो यहाँ पे भी तो पड़ेगा। फिर यहाँ पे पड़ेगा तो किधर गई हमारी वो रेशो जिसमें थे ही एसेट्स नीचे, ये इसमें तो फिर पक्की बात है पड़ गया, क्योंकि इसमें तो पड़े ही नीचे क्या है, ये तो सबसे अच्छा समझाती है इस रेशो को। तो ये पॉइंट नंबर फोर भी आ गया, डन हो गया। ये अब एक जैसा कर लिया। आप थोड़ी सी हिम्मत करते ना तो मैंने ये बात भी कर देनी थी आपके साथ जाते जाते, लेकिन आपने करने नहीं। खैर, तो हम पढ़ रहे थे प्रॉफिटेबिलिटी रेशो, तो हमने कहा जी कौन कौन सी पढ़ी हमने, GP ratio, net profit ratio और पीबीआईटी ओवर सेल रेशो भी हो सकती है, ठीक है, ओके, हायर is better. फिर एक्सपेंस ओवर सेल रेशो में cost of sale, selling, admin, ठीक है, ये जितनी कम उतनी बेटर। बीच में पॉइंट्स मैंने लिखवाए हुए हैं इस तरह से आपको, जो आपने नोट्स बनाने हैं ना, इंटरप्रिटेशन नंबर वार करनी है, तो यही फायदा होगा आपका। रेशो कैलकुलेट करना अलग पेज पे चल रहा होगा, इंटरप्रिटेशन अलग चल रही होगी। अब आपने इकट्ठा इकट्ठा किया हुआ है ना, मैंने इसीलिए पहले तीन तीन को तो GP net profit, profit over sale ratio के इकट्ठे चार पांच पॉइंट आ गए, फिर एक्सपेंस ओवर सेल रेशो के इकट्ठे चार पांच पॉइंट आ गए, फिर इसी तरह से return on capital employed, return on equity, return on asset और एसेट टर्नओवर, इन चार रेशोज के भी इकट्ठे, ये तो हैं ही अलग अलग, इनके भी आपने इकट्ठे इकट्ठे इंटरप्रिटेशन में चार चार पॉइंट्स लिख लिए। अब जो आपने मेरी डिस्कशन के बाद, अपने समझने के बाद, इसको पढ़ने के बाद ये पॉइंट्स लिख लिए, तो वैसे ही सेवेंटी टू एटी परसेंट ये बातें आपके जहन में बैठ चुकी होंगी इंशाल्लाह। फिर हम इसकी प्रैक्टिस शुरू करेंगे, फिर इसको अप्लाई करेंगे, अप्लाइड नॉलेज होगा, फिर कुछ ना कुछ बातें साथ साथ आगे भी सीखेंगे, ठीक है, और सही है ना। तो वैसे एहतियातन जहाँ इंटरप्रिटेशन किसी की ख़त्म करो ना, तो दो दो तीन तीन लाइनें घर पे छोड़ देना, कोई नई बात आगे जाके पता लग ही जाती है तो बंदा यहाँ पे आके यूज़ कर लेगा उसको भी, ताकि ये आपके नोट्स बन जाएं, चार पांच सफ़ों के ऊपर सारी इंटरप्रिटेशंस आ जाएं, तो छोटा छोटा करके लिखेंगे ना, तो आप जब दिल करे आधे पौने घंटे में ये टॉपिक आपका रिवाइज हो जाए। ये जल्दी करवाने का एक मकसद ये भी था कि एंड में जाके इस पर टाइम कम मिलता है बच्चे को, तो अभी से ज़रा साथ साथ वीकेंड, एक वीकेंड बीच में आ जाएगा रेशो, मतलब ये तो हर रे-, हर वीकेंड पे ये तो रिवाइज हो जाती हैं आधे घंटे में ये रेशो, अच्छा ये फॉर्मूला है, ये इंटरप्रिटेशन है, तो एक बार अपने हाथ का लिखा हुआ पढ़ो। सबसे ज़्यादा इफेक्टिव रिवीजन है अपने हाथ से लिखे हुए को पढ़ना। आप इसके अंदर थोड़ी सी रिटेंशन चूँकि चाहिए होती है तो मैं इसलिए आपसे करवा रहा हूँ ये प्रैक्टिस। खुद लिखवाने लगा था, स्टार्ट वाला घंटा समझो ज़ाया ही हो गया एक तरह से, लेकिन नहीं, खैर उसमें हमने बहुत सारी बातें की, लेकिन उससे ज़्यादा बेहतर मुझे यही लगा कि डिस्कशन ज़्यादा कर दूँ, समझा ज़्यादा दूँ और थोड़ा सा आप लोग हाथ से लिख लें, उसमें आपकी रिटेंशन ज़्यादा बेहतर हो जाएगी, ठीक है जी बेटा। एज ऑफ कंपनी वाली बात दोबारा बता देता हूँ जी।
ये बस ये बात समझानी है या बस सिर्फ ये देखनी है? समझा दूं। इधर देखें जी, कंपनी ए है, इसके नॉन करंट एसेट्स हैं पचास रुपए के, करंट एसेट्स हैं दस रुपए के, साठ हो गया। इसकी इक्विटी है पचपन रुपये, ज़्यादा ही हो गया। इसकी इक्विटी है पैंतीस रुपए की, नॉन करंट लाइबिलिटीज़ हैं दस रुपए की और करंट लाइबिलिटीज़ हैं पाँच रुपए की। ऐसा ही है? और बोलो, बराबर नहीं हुआ। इसको पंद्रह नहीं करना था, इसको चालीस, पचास और पचपन, कितना कर रहे हैं? दस। अब सही है। अच्छा, अब बैलेंस शीट टैली है। अब मैं ये कह रहा हूँ कि सिर्फ इस बात से परेशान ना होना कि, अ, ये कैपिटल एम्प्लॉयड नहीं है। मैंने कहा था कैपिटल एम्प्लॉयड क्या होता है? इक्विटी प्लस, यानी कितना? पचास। तो मैं ये कह रहा हूँ कि कैपिटल एम्प्लॉयड भी एक तरह के एसेट्स ही हो गए अगर दस माइनस कर दें तो। इसलिए तीनों रेशोज के ऊपर मैं एक, एक रूल लगा रहा हूँ। कौन सा? एज ऑफ एसेट्स वाला। अब ये कैसे प्ले करता है? मैं कहता हूँ जी, मिसाल के तौर पे एक कंपनी है जिसका पीबीआईटी है, पीबीआईटी ओवर, अ, मैं रिटर्न ऑन एसेट निकाल लेता हूँ। चले पीबीआईटी ओवर, अ, टोटल एसेट्स ले लेता हूँ, ठीक है। पीबीआईटी था ना क्या नहीं? फार्मूला नहीं था ये टोटल एसेट्स वाला। Let me देख, मैं आपको दिखा के वहीं पे जाके कर दूँ ये एग्जांपल, ताकि ये रिटर्न ऑन एसेट, ये देखें PBIT over total assets into hundred, ठीक है। तो ये फार्मूला मैंने लगाया। अब कंपनीज मैं दो ले लेता हूँ। कंपनी ए है मेरे पास, इनका पीबीआईटी था छः सौ रुपये, इनके एसेट्स जो हैं वो, बल्कि यही वाला उठा दें, मैं इसको छोड़ें, समझ आ गई आप। इसका, इसके एसेट्स हैं पाँच हज़ार के, ठीक है, इंटू हंड्रेड, आंसर बताएं ट्वेल्व परसेंट। अच्छा, एक कंपनी बी है, इस कंपनी ने भी छः सौ के प्रॉफिट्स कमाए हैं, सेम सब कुछ सेम, इन्होंने गुड्स भी सेम बेची, सब कुछ सेम था, लेकिन इस कंपनी के ना एसेट्स नए थे, वो भी कम डेप्रिशिएट हुए थे, तो बैलेंस शीट में बुक वैल्यू उनकी ज़्यादा आ रही थी। तो क्या आंसर आया? अब इसका क्या कसूर है? सिर्फ ये कि इसके एसेट्स नए हैं, ये बिजनेस बाद में आया है, ये है मसला। एज ऑफ एसेट्स, जिस जो जितना पुराना एसेट उसकी उतनी बुक वैल्यू कम हो जाएगी, तो डिनोमिनेटर कम हो जाएगा, तो फिर रेशो बेहतर आएगी। जिसके जितने नए एसेट्स उसकी बुक वैल्यू ज़्यादा होगी, तो डिनोमिनेटर ज़्यादा हो गया, तो ये रेशो कम चली जाएगी। तो सब कुछ सेम होने के बावजूद ये रेशो के अंदर गड़बड़ है ना, तो यही एहतियात बताई जा रही है कि age of an important role, so this must also be taken into account अगर सवाल में एज खुद बता दे तो फिर बता देना कि देखो जी इसके नए हैं एसेट्स और इसके पुराने हैं, इस वजह से ये फ़र्क ज़्यादा भी है। और अगर ये बात नहीं बताता तो अपने तौर पर ये लिख देंगे जो मैंने जुमला लिखवाया, ताकि उस पर रोक पड़ जाए। ओके, प्लीज़ अब आगे जाने दें मुझे, ठीक है भाईजान, चाहतियाँ ना मारें, अंदर आएँ या बाहर जाएँ जी। प्रॉफिटेबिलिटी रेशियोज में जल्दी जल्दी याद हो गया सब कुछ। प्रॉफिटेबिलिटी रेशियोज में gross profit over sale, net profit over sale, PBIT over sale, फिर एक्सपेंस ओवर सेल रेशियो में cost of sale, selling, admin. पहली वाली तीन हायर बेटर, दूसरी लोअर बेटर। उसके बाद return on capital employed, return on equity, return on asset. पहले ये देखो return on capital employed, PBIT over average capital employed, ये हायर is better बताती है for every rupee hundred invested in business कितने रुपए कमाए, कितने रुपए का प्रॉफिट कमाया। फिर ये क्या बताती है, how efficiently company is generating profits from long term funds. Point three ये बताया, ये हमेशा हायर होनी चाहिए जितने पर फंड्स लिए हैं उससे। अच्छा पॉइंट था, higher the ratio better it is, however it is better to compare these results with blah blah, and age of company's assets play an important role. ठीक हो गया। नेक्स्ट, उसके बाद कौन सी आई थी जी, रिटर्न ऑन इक्विटी। इसके अंदर मैंने कहा था पैट और पैट को क्यों देखते हैं, क्योंकि इक्विटी वाले को सिर्फ यही मिलना होता है। तो PAT over average equity into hundred, per rupee hundred invested in equity companies earning कितना प्रॉफिट, ठीक है। तो higher the ratio better it is, ठीक है। और ये बताती है how efficiently company generating profits from equity. Same same points हैं, लिख लोगे ना एक दफा तो काबू में आ जाएगा ये सारा कुछ, ठीक है। How it is better to compare these results with blah blah blah, okay. ये point R O E measures ability of, ये तो मैंने यहाँ लिख दिया है ना, बस ठीक है, इसको हाईलाइट ना करें ऐसे। ये क्या लिखा हुआ है, R O E measures ability of entity generate profits from investment made by, a good R O E indicate effective management, यही तो लिखा हुआ है, तो इसलिए मैं कह रहा हूँ इसको हाईलाइट ना करें। ये पॉइंट टू लिख दिया मैंने, ओके डन। तो कोई नहीं, पॉइंट्स तो तुमने लिखने हैं ना घर जाके, उसमें ये वाला लिखना, ओके जी। उसके बाद return on asset, total asset भी हो सकता है, फिक्स एसेट भी हो सकता है। खामोश हो तो टोटल एसेट्स करना, कह दे तो फिक्स एसेट से डिवाइड कर देना, मसला कोई नहीं, ठीक है। अब ये रेशियो परसेंटेज में क्या बता रही है, for every rupee hundred invested in total assets या नॉन करंट एसेट्स जो हो वो बोल देना, ठीक है। कंपनीज अर्निंग कितने रुपए का प्रॉफिट, तो जाहिर है प्रॉफिटेबिलिटी रेशियो है, हायर is better, ठीक है। तो this means AL is earning rupees 14.9 per 100 invested in total assets. How efficiently company is generating profits from total assets.
Analysis would be useful and meaningful, वही वाली एज ऑफ ये प्रीवियस ईयर्स और entity own performance over previous years और इंडस्ट्री एवरेज से कंपेयर करो, ये पॉइंट लिखा हुआ है। वो एक जैसा जो पहली बार लिखना है ना वही हर दफ़ा लिख देना है जहाँ जहाँ मैंने कहा हुआ है। यहाँ जुमला अलग हो भी तो खैर है, ठीक है, आपने एक ही लिखना है। और age of company assets play an important role. और आखिरी कौन सी रेशो करके गए थे जाते जाते? एसेट टर्नओवर रेशो। एक रुपया अगर इस बिजनेस में इन्वेस्ट करें तो कितने रुपए की सेल जनरेट होती है, ठीक है। तो ये मैंने आपको पहले इत्तेफाक से पढ़ा दी, ठीक है। इसके अंदर भी एक दो तीन चार पाँच छः पॉइंट्स थे, ठीक है, जितना जितना हाईलाइटेड है, ओके, ये आपने लिखने हैं, कल मैंने चेक करने हैं, ओके। चलें जी अब आगे, अगली रेशोज का बंच जो है वो कहलाता है वर्किंग कैपिटल एफिशिएंसी रेशोज। बहुत आसान रेशोज हैं। साकिब कहता रहा है पी लें वरना ठंडी हो जानी क्लास में तो। अच्छा जी इधर देखें, हमने प्लीज़ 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 बड़ी अहम बात, पाँच जनवरी को गुड्स परचेज की ऑन कैश लेट से, अभी हमारी इन्वेंट्री बन गई, ठीक है। पंद्रह जनवरी को गुड्स हमने सेल कर दी क्रेडिट पे, ठीक है, बाद में ढूंढ लेना सफ़ा भी ये समझो, क्रेडिट पे बेची, डेटर डेबिट सेल क्रेडिट, ठीक है। और बीस जनवरी को, अट्ठाईस जनवरी को कैश रिसीव किया हमने फ्रॉम डेटर। हमारी जेब से पैसे किस दिन निकले? पाँच जनवरी को, और वापस किस दिन आए? अच्छा, मिसाल के तौर पे मैंने ये चीज़ पचास रुपए की ख़रीदी थी और ये मैंने सत्तर रुपए की बेची, तो वापस कितने आ गए मुझे? सत्तर। तो पचास से सत्तर हुए या नहीं हुए? लेकिन एक चक्कर भी कैश ने लगाया। वो चक्कर क्या है? हमारी जेब से ये कैश पाँच जनवरी को निकला और हमने गुड्स खरीद ली, कैश अब निकल चुका है, इसको कैश का साइकिल भी कहते हैं, ठीक है ना। गुड्स अब पड़ी हैं, पड़ी हैं, पड़ी हैं, गुड्स परचेज की दस दिन तक। अब ये ना कहना सर पाँच शामिल करें पंद्रह ना करें, बस ठीक है ना, समझा करो, ठीक है, दस दिन। लेकिन सर पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह से तो सोलह दिन बनते हैं, मतलब ग्यारह दिन बनते हैं, ठीक है ना। ऐसे नहीं करना, बस ठीक है, राउंड राउंड ज़रा समझा रहा हूँ जो बात वो समझो, ठीक है ना।
दस दिन तक हमारे पैसे कहाँ फंसे रहे? इन्वेंट्री में। कहाँ पैसे फंसे रहे हैं? इन्वेंट्री में। ये मैं बता देता हूँ यार कहाँ पे, सब्र कर जाओ ज़रा। दस दिन तक हमारी जेब से पैसा निकल कर कहाँ पड़ा रहा? इन्वेंट्री में। उसके बाद वो बिक गई, पंद्रह को बिक गई, लेकिन पैसे अभी भी नहीं आए। वो कहाँ पड़े हैं? डेटर में फंसे हुए हैं, यानी डेटर के पास हैं। और फिर कहीं जाके 28 जनवरी को मुझे ये पैसे मिले। तो ये जो पाँच से पंद्रह जनवरी वाले दस दिन हैं, इनको कहा जाता है इन्वेंट्री डेज या इन्वेंट्री होल्डिंग पीरियड, कि हम दस दिन अपनी इन्वेंट्री चीज़ चीज़ अपनी इन्वेंट्री में रखते हैं ऑन एवरेज। फिर पंद्रह को चीज़ बिकी उधार पर और अट्ठाईस को पैसे आए, कितने बने? आठ और दो, आठ और पाँच, तेरह, तेरह डेज। इन तेरह डेज को कहते हैं डेटर कलेक्शन पीरियड या डेटर डेज, कि हम नॉर्मली तेरह दिन में ये कलेक्शन कर लेते हैं। अब इन टोटल इसका मतलब तेईस दिन के अंदर कैश ने एक साइकिल पूरा किया हमारी जेब से निकल के वापस जेब में आने वाला, ठीक है ना। तो ये ये कैश साइकिल कैसे निकला? मैंने कहा जी मेरे पैसे फंसे रहे इन्वेंट्री डेज में, कितने दिन? दस। मेरे पैसे फंसे रहे डेटर्स के अंदर, तो मैं डेटर कलेक्शन पीरियड या डेटर डेज बोले कितने? तेरह, ठीक है। तो टोटल तेईस क्या हो गया? ये क्या है जी? ये वर्किंग कैपिटल साइकिल भी इसको कहते हैं, इसको कैश ऑपरेटिंग साइकिल भी कहते हैं। कैश ऑपरेटिंग साइकिल या working capital cycle. Working capital क्या होता है वो फिर मैं किसी को बताऊंगा, आज मेरे पास ये टाइम नहीं है, कल बता दूंगा, मुझे याद करा देना, ठीक है। वर्किंग कैपिटल सिर्फ पता होना चाहिए आपको वर्किंग कैपिटल क्या है। Current assets less current liabilities को कहते हैं वर्किंग कैपिटल। तो वर्किंग कैपिटल नहीं निकाल रहे हैं हम, हम वर्किंग कैपिटल आइटम्स की बात कर रहे हैं। वर्किंग कैपिटल आइटम्स की बात क्या कर रहे हैं? करंट एसेट्स के अंदर डेटर्स होते हैं, इन्वेंट्री होती है, करंट लाइबिलिटीज़ के अंदर क्रेडिटर्स होते हैं, ठीक है ना। तो बस इतनी सी, इसलिए इसको वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट क्यों कहते हैं वो फिर देख लेंगे, ठीक है। फिलहाल तो मुझे सिर्फ ये बताएं कि मैंने यहाँ पर क्या निकाल के दिए हैं आपको। कैश ऑपरेटिंग साइकिल डेज में निकलता है कैश ऑपरेटिंग साइकिल, इसको वर्किंग कैपिटल साइकिल भी कहते हैं, ठीक है जी। और ये निकलता कैसे है? पूरा formula, inventory days plus debtor days less creditor days, ठीक है। हमारे सवाल में फ़िलहाल ये ज़ीरो था क्योंकि मैंने उधार पे चीज़ खरीदी नहीं थी। थोड़ा साथ हो जाए, थोड़ा साथ हो जाए, ये बात समझें, समझ आ रही है। अब मैं इसको ज़रा इस तरह से करता हूँ कि हमने जो गुड्स ख़रीदी थी वो उधार पे ख़रीदी थी, ठीक है। पाँच जनवरी को जो मैंने गुड्स ख़रीदी ऑन क्रेडिट अगर अगर ये ऐसा हो और फिर मैंने सात जनवरी को पैसे दिए, ठीक है, कैश पेड टू क्रेडिटर, तो मेरे जेब से पैसे किस दिन निकले हैं? बात समझ आई? लेकिन इन्वेंट्री में चीज़ कितने दिन पड़ी रही? वो दस दिन ही है। दस दिन इन्वेंट्री पड़ी रही, तेरह दिन डेटर्स रहे, लेकिन बीच में एक नई चीज़ आ गई। मेरी जेब से पैसे किस दिन निकले हैं? सात जनवरी को। तो ये दो दिन तो समझो फिर मुझे बच गए ना, जब मेरा कैश मेरे पास ही रहा। क्या ख्याल है? तो ये क्या है? ये क्रेडिटर पेमेंट पीरियड है, इसको क्रेडिटर डेज भी कहते हैं। तो पूरा कैश साइकिल हमारा क्या है कि हम दस दिन इन्वेंट्री को अपने पास रखते हैं, तेरह दिन डेटर्स में पैसे फंसे रहते हैं और दो दिन में हम क्रेडिटर को पैसे दे देते हैं। तो हमारे पास फिर चक्कर कितनी देर में लगा? कैश हमारी जेब से ना आज सात को निकल रहा है, आप ज़रा ध्यान से ये देखो, लेकिन ये करना ऐसे ही है, ठीक है ना। तो कैश किस दिन निकला? सात को। वापस किस दिन आया? अट्ठाईस को। तो कितने दिन रहा साइकिल? इक्कीस दिन। और ये जितना ज़्यादा लेंथी साइकिल हो ना उतना बेहतर होता है। सर ना हिलाएं, खुदा का खौफ करें। आप पैसे चीज़ बेचकर भूल जाते हैं कि कभी आएंगे तो फिर लेंगे। ये कैश साइकिल है। मैंने जैसे मिसाल दी आपको कि मैंने पचास की चीज़ खरीदी और सत्तर, सत्तर की बेची, तो पचास वाली चीज़ बीस रुपए का प्रॉफिट कब कमाएगी? जब ये कैश वापस आएगा। तो ये जितना जल्दी आए उतना बेहतर है। जितना जल्दी आएगा तो सत्तर को फिर इस्तेमाल करेंगे, साइकिल में डालेंगे, फिर वापस आएगा प्रॉफिट लेके, फिर डालेंगे, फिर वापस आएगा, फिर तो ये, ये चक्कर जितने ज़्यादा सा, साल के अंदर लगेंगे उतना ज़्यादा फायदा होगा ना हमें। कैसे आप लोगों ने कह दिया कि ये ज़्यादा, तो इसके अंदर ज़्यादा से ज़्यादा दिन आप क्रेडिटर से ले लें, ये आपका कमाल है, ये फ़ायदे की चीज़ है। लेकिन कम से कम दिन में आपने इन्वेंट्री को बेचने की कोशिश करनी है, ये आपकी एफिशिएंसी है। कम से कम दिन में आपने डेटर्स से पैसे कलेक्ट कर लेने हैं, ये आपकी एफिशिएंसी है। Now this is called working capital management. Working capital management किसे कहते हैं? आप अपनी करंट लाइबिलिटीज को करंट एसेट्स से पे कर रहे हो। क्या मतलब? बिजली का बिल आया तो वालिद साहब ने कभी प्लॉट नहीं बेच दिया, ठीक है ना। बिजली का बिल आता है तो करंट एसेट्स ही यूज होंगे ना, ठीक है। आपका क्रेडिटर पैसे मांगने आ जाए तो आपके डेटर्स की तरफ से पैसे आ जाने चाहिए। ये साइकिल इस तरह से बस मैनेज करने की कोशिश की जाती है, ठीक है ना। तो ये डेटर डेज, डेटर डेज क्या कहलाएंगे? डेटर डेज क्या कहलाएंगे? अ, जिस दिन चीज़ बेची उधार पर और जिस दिन में पैसे आए, कितने दिन में हमने कलेक्ट किए डेटर से पैसे? तेरह दिन में, ठीक है। अच्छा, उसके बाद इन्वेंट्री डेज क्या कहलाएंगे? चीज़ खरीद कर बेचने तक, यानी हमने अपनी इन्वेंट्री को कितने दिन में कन्वर्ट कर लिया इनटू सेल?
दस दिन में, ठीक है। और क्रेडिटर डेज हम कितने दिन में क्रेडिटर को पेमेंट कर देते हैं। सिंपल है ये, ठीक है। तो वर्किंग कैपिटल साइकिल की तो मैं आपको कैलकुलेट करवा दी, ठीक है। वर्किंग कैपिटल वहाँ पे जाके देख भी लेते हैं आप, वो यही है, वो होती है inventory days plus debtor days less creditor days. Working capital cycle किसे कहते हैं कि कैश पूरा एक चक्कर हमारे पास कितने अरसे में लगा कर आता है, और आपको पता है ये जितनी बार लगाए उतना बेहतर है, तो ये कम से कम हो तो बेहतर है। अब ये कम से कम कब होगा? जब इन्वेंट्री डेज कम से कम हो, जल्दी से जल्दी चीज़ें बेच लें, दस दिन नहीं पाँच दिन में बेच लेते, कम हो जाता। जब डेटर डेज कम से कम हो, हम तेरह दिन ना लगाते, हम छः दिन में ले लेते। जब क्रेडिटर से ज़्यादा से ज़्यादा दिन ले सकें आप, इसको ये नहीं कहना कि जलील कर करके पैसे देंगे, गुडविल ख़राब होती है। आपने पहले टर्म्स ऐसी एग्री करनी है कि भाईजान आपको इतने दिनों में पैसे देंगे, तो ये जितना कम होते जाएं और ये जितना ज़्यादा आप बोरो कर लो टाइम, ये सारी चीज़ें आपकी इम्प्रूव करेंगी इस साइकिल को, यानी ये तेज़ होगा। डेटर डेज इन्वेंट्री डेज का कम होना और क्रेडिटर डेज का मैक्सिमम अलाउ हो जाना क्रेडिटर से, ये आपके वर्किंग कैपिटल साइकिल को या वर्किंग कैपिटल ये कैश ऑपरेटिंग साइकिल को क्या करेगा, इंप्रूव करेगा। इंप्रूवमेंट क्या है? कमी। इसके अंदर जितनी कमी हो उतनी इंप्रूवमेंट। एक कंपनी, बताओ क्या था, एक कंपनी अस्सी दिन के अंदर साइकिल पूरा कर रही है, दूसरी इक्कीस दिन में, कौन सी बेहतर है? ये ये साल में पता नहीं कितनी दफ़ा सेल कर जाएगी चीज़ को, कितनी दफ़ा सब चक्कर लगा लेगी, ठीक है ना। तो इसको क्या चाहिए अब, इसको क्या चाहिए अब, इंप्रूव करना। ये इन पचास दिनों को कम पे लाए ना, अपनी सेल टीम को थोड़ा तेज़ करे, कोई सेल कमीशन दे, कोई थोड़ा उनको डंडा शंडा दिखाए। ये डेटर्स के मूछों वाले बड़े रखे ना, ये भी मूछों वाले, ये कलेक्शन ज़रा जल्दी करवाए ना, पैसे ये जल्दी आ जाए, नीचे आए ये दिन, और ये को मिन्नत तरला करके बढ़ाए इसको, यार डेढ़ महीना ले लिया कर, यार डेढ़ महीने में पैसे ले लिए, ताकि ये क्या है कम, ठीक है। तो ये क्या है, वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट, इसी को कहते हैं, ठीक है ना। अच्छा, तो working capital efficiency ratios measure the, जरा पढ़ के देखते हैं, काम की चीज होगी तो हाईलाइट करेंगे। Working capital efficiency ratios measure the efficiency with which entity has managed its trade receivables, inventory, trade payables. कोई हाईलाइट करने की जरूरत नहीं है, ओके, वो मैं जो करना होगा मैं खुद करवाऊंगा, पर पढ़ना जरूर है। लेकिन the ratios are usually measured in terms of an average number of days and sometimes, ये सम टाइम वाली बात मैंने अभी बतानी है, इसलिए छोड़ो। The cash cycle also called operating cycle and या वर्किंग कैपिटल साइकिल, मुख्तलिफ नाम है इसके, can be calculated on the basis of working capital efficiency ratios as well. Cash cycle is the time between purchasing raw material used to make the product and collecting the money from selling the पूरा चक्कर, ठीक है। The working capital ratios are useful, are a useful measure Whether entity has too much or too little invested in working capital, excessive investment in working capital, ये ज़रा बाद में पढ़ते हैं, ठीक है। अच्छा, अब सिर्फ थोड़ी सी बात जो मैंने आपको बताई वो यहाँ पर लिखी हुई थी, ठीक है ना। अब रेशोज कितनी हैं? मेनली चार रेशोज हैं, मैंने बता दी हैं चारों, debtor days, inventory days, creditor days और वर्किंग कैपिटल साइकिल। ये चौथी रेशो थी असल में, ठीक है। अब ये debtor days, inventory days, creditor days को अगर हम, अ, एक और तरीके से देख लें तो यही तीन रेशोज टर्नओवर बन जाती हैं, तो ये टोटल सात इस तरह से बनती हैं। वैसे हैं चार ही, वैसे हैं चार ही, ठीक है। पंद्रह से बीस मिनट लगते हैं इनके, लेकिन आप आधा घंटा लगा लें, आप पौना लगा लें, आप आज सिर्फ यही कर लें, मुझे कोई मसला नहीं है, लेकिन करने वाले बने, ठीक है। सबसे पहली रेशो है जी debtor days. Debtor days, average debtors over credit, credit, credit sales into 365। 365 क्यों? ये परसेंट में आंसर नहीं देगी, ये टाइम्स में नहीं देगी, ये डेज में आंसर देगी, ठीक है जी बच्चों। अब ये तीन रेशोज ओपन हो गई हैं, बल्कि चार ओपन हो गई हैं, लेकिन इनको पढ़ना साथ साथ है। आप अगली वाली देखना शुरू कर दी है एक दोस्त ने, हालांकि नहीं करना चाहिए था ऐसे। जल्दी करें, आपको बता दिया आपने क्या करना है जी। एवरेज डेटर्स ओवर क्रेडिट, अब फार्मूलाज है ना, याद करने पड़ेंगे ना, फार्मूलाज हैं, थोड़े से याद करने पड़ेंगे। लेकिन ये देख लो कि पिछली दस रेशोज में आप क्योंकि क्लास में आ गए और हमने मिल के किया, तो वो दस रेशोज के फार्मूलाज इस वक्त तक आपको याद हैं, घर जाके इनको नोट कर लेना बस ध्यान से, ठीक है ना। ये भी इंशाल्लाह भी याद हो जाएंगे। सिर्फ एक फार्मूला याद कर लो, बाकी सारे इसी के, इसी की हेल्प से ही बाकी अगले छः के छः याद हो जाते हैं, ठीक है जी। Average debtors over credit sales into hundred. जी बोलें एवरेज डेटर्स कितने हैं? एवरेज डेटर्स कैसे निकलेंगे? ये वन सेवेंटी, उई वाइट वाला है, one seventy plus one sixty eight
One seventy one one
divided by two, क्या आंसर आता है? Opening debtors plus closing debtors divided by two, average आ गया। मैं डायरेक्ट लिख दूं अब, एवरेज डायरेक्ट लिख दूं, कितना?
one seventy point five.
One seventy one कर लें जी, वन सेवेंटी वन। अब सेल्स, सेल्स कितनी है जी? सवाल ने बताया नहीं क्रेडिट कितनी है, कैश कितनी है, तो क्या करें?
अगर सवाल खामोश हो तो सेल्स को हमेशा क्रेडिट ही अज्यूम करना है, ठीक है। एक रुपए की कैश सेल्स नहीं है, हमें यही अज्यूम करेंगे। क्रेडिट तो है ना, डेटर्स आ रहे हैं, क्रेडिट सेल्स तो हैं। सवाल खामोश हो तो सवाल, अगर सवाल ने कैश सेल्स बतानी होंगी ना तो खुद बताएगा, वरना सेल्स हैं मतलब क्रेडिट सेल्स हैं, ठीक है। हम बेचते उधार पे चीज़ें, बाद में पैसे आते हैं। ओके, तो 4315 किधर गया यार, इधर ही था ये 43, मैंने सिर्फ दो फाइल्स तो नहीं खोली हुई थी
सर अगर सवाल में कैश सेल दिया तो फिर दूसरे दिन से फॉर्मूला होता है।
बेटा। कैश सेल्स अगर दिया होता तो फिर इस सेल में से वो कैश सेल निकाल देते। कैश सेल का डेटर से कोई ताल्लुक नहीं है। बाकी सेल्स तो, बाकी सेल्स तो सेल्स है ना, लेकिन ये डेटर डेज निकाल रहे हैं, तो इसमें सिर्फ डेटर के अंदर कौन सी सेल्स आती हैं, क्रेडिट सेल्स आती हैं ना। तो सिर्फ इसके लिए मैंने यहाँ पे, मैंने अभी तक कहीं पे यहाँ पे क्रेडिट सेल्स नहीं लिखा था, नेट सेल्स, टोटल सेल्स लिखते आ रहे हैं, ठीक है। अच्छा जी, 171 डिवाइड बाय 4315 इंटू जी आंसर 14.14 डेज कर लें, बस देख लें सोल्यूशन में क्या हुआ हुआ है, 14.4 लिखा हुआ है, ठीक है जी। वहीं से देख के तो नहीं बताई जा रहे आप लोग। अच्छा चलें जी, अब ये रेशो क्या बताती है पहले सुन लो, फिर देखते हैं। जो कुछ लिखा होगा वो वहाँ से यूज़ करेंगे और जो एडिशनल हुआ वो फिर मैं खुद लिखवाऊंगा, ठीक है। ये रेशो क्या बता रही है, इधर देखो, company is, company takes 14.4 days to collect its receivables. नहीं पसंद आया, अगला जुमला देखो, company takes 14 point, uh, company converts its debtors into cash in 14.4 days. ये पसंद आ गया, तो इन दोनों में से कोई एक लिख लो। मैंने क्या बोला, कंपनी चौदह इशारिया चार दिन में अपने डेटर्स को कैश में कन्वर्ट कर लेती है, या यूं कह दें कंपनी चौदह इशारिया चार दिन में अपने डेटर से पैसे कलेक्ट कर लेती है, दोनों एक ही जैसी बात, ठीक है। चलें उसके बाद, उसके बाद ये जितने ज़्यादा दिन होंगे हायर वो बेटर। डेटर्स हैं, जितनी जल्दी पैसे देंगे पैसे वापस आएंगे, प्रॉफिट मिल जाएगा, और उतनी जल्दी फिर दोबारा चीज़ें भी, ठीक है। ये, ये कम से कम हो, ठीक है। चलो पढ़ते हैं। एवरेज टाइम टू कलेक्ट यानी रिसीवेबल डेज, जिसको मैंने डेटर डेज भी कह दिया, और रिसीवेबल डेज डेटर डेज ही हुए ना। ये रेफर एग्जाम्पल 1 हो रही है सब में, पता है ना आपको जी। Average trade receivables over sales 365 14.4 days. This ratio estimates the time that it takes on average to collect payment from customer after sale has been made. It could be described as average credit period allowed to customer on the or the average collection period. सारी बातें एक जैसी ही हैं, इंपॉर्टेंट है, इसको देख लें।
Time that it takes on average to collect payment from customer after the sale has been made. ठीक है जी, तो यह जुमला ऐसे लिख लें या जैसे मैंने लिखवाया वो तो आपको बहुत आसान लग रहा है कि, अ, this company takes 14.4 days in collecting its debts या in converting its debtors into sales. ठीक है, it could be described as average credit period allowed, ये इसके अल्टरनेटिव नेम्स हैं, ये भी देख लें, और एवरेज कलेक्शन पीरियड, ये इसके डिफरेंट नेम्स हैं। मैंने कहा चलो ये भी एवरेज को छोड़ो, बस ये ज़रा क्रेडिट पीरियड अलाउड भी इसको कह सकते हैं, कलेक्शन पीरियड भी कह सकते हैं, मतलब पता हो ना आपको, ये वैसे अल्टरनेटिव नेम्स है। ठीक है, तो ये जुमला ऐसे ही लिख लेना, ये बेहतर जुमला है वैसे, मेरे वाला तो बहुत छोटा था, लेकिन खैर वो भी ठीक है, वो भी ठीक। नेक्स्ट, ये क्या है ये बाद में आके देखते हैं, ये नहीं है फिलहाल, आप काट ना देना भाई, ये है, लेकिन आप लोगों ने फिलहाल इसको छोड़ो, ये टर्नओवर रेशियो थोड़ी देर में आते हैं, ठीक है ना। वो कहाँ गया यार, नीचे चला गया वैसे, पता नहीं ये सफ़े को क्या हुआ, मुझे लगता है वर्किंग कैपिटल रेशोज ही हो सकेंगी, मेरा दिल था लिक्विडिटी रेशोज भी हो जाती हैं। चलो कल कुछ कर लेंगे ना, कुछ कल कर लेंगे I S eight के साथ मिला के। खैर चलें इधर देखें आपको क्या, आपको क्या, आपको तो पढ़ना है, आपको तो मैंने पढ़ाना है बस जी। This means that on average 14.4 days are taken by entity to recover its debts और trade receivables are converted into cash. ये इसको छोड़ो, ठीक है जी, बस फिलहाल तो इतनी सी बात ही निकली है कि ये रेशो क्या बताती है, average time to collect payment from customer after sale has been made. इसके दो नाम ये भी हैं, ठीक है, ओके। अगली चीज, sales usually taken as total sale for the year, however if sales are analyzed into credit and cash, it is probably more appropriate to use the figure for credit sales only. ठीक है, अगर वो अलग करेगा तो फिर क्रेडिट सेल्स हम यूज करेंगे। ओके, ये बातें सारी हुई हैं, हाईलाइट करके लिखने वाली नोट्स में कोई चीज़ नहीं होगी, ये सिर्फ डिस्कशन है जो आपको पता होनी चाहिए, पढ़ेंगे सही एक बार, ठीक है। Uh, average receivable should be used in calculation when comparing data for calculation, otherwise receivable at the year end is used. अगर एक ही साल की बैलेंस शीट होगी तो फिर सिर्फ ईयर एंड वाले यूज कर लो, यानी एवरेज वहीं करना है जहां पॉसिबल हो। अभी तक हमने एवरेज की है कैपिटल एम्प्लॉयड की, और अब हम एवरेज कर रहे हैं इधर डेटर्स में। Uh, the average time to collect money from credit customer should not be too long. हाँ ये अच्छी बात है। A long average time to collect suggest in, ये, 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 ये इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है जी। तो 1.1 ये था, ठीक है, इसको ना मैं कन्वर्ट कर दूंगा अपने वाले तरीके में। फिलहाल ये पॉइंट वन मैं खुद लिखवाऊंगा थोड़ी देर में, यहाँ लिख दूंगा, ठीक है, लेकिन फिलहाल ये पॉइंट वन है, ठीक है जी। उसके बाद ये पॉइंट टू है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि average time to collect should not be too long. A long average time to collect suggest inefficient collection of amount due from receivables. आप एफिशिएंट ही नहीं है कलेक्शन के अंदर, एफिशिएंसी नहीं है आपकी, इनएफिशिएंट है आप डेटर कलेक्शन में, ठीक है। तो ये दो पॉइंट्स हो गए। ओके डन। नेक्स्ट है जी, काम बहुत आसान है ये, बस आप लोगों की थोड़ी मेहनत चाहिए। घर पे अगर आपने जो मैं कह रहा हूँ वो कर लिया, पास होने वालों ने कर लेना ये काम इंशाल्लाह। घर जाना है, सब समझ आया हुआ है। रेशोज कैलकुलेट आपके उस टेबल पे, वो दोबारा कैलकुलेट करने की ज़रूरत नहीं है, बस इंटरप्रिटेशन वाले सफ़े पे मैंने नहीं जाने दिया जान के, वो साथ साथ लिखवा रहा था ना पहले स्टार्ट में, नहीं, नहीं जाने दिया। अब करना क्या है, बस आपने वो हर रेशो खोलनी है और जो पॉइंट्स लिखवाए हैं उनको बस नंबर वार आपने लिख देना है। वो लिखते हुए आपको पता लग जाएगा, अच्छा यार बस इतना सही काम है, ये दो चार पाँच राइटिंग के हिसाब से होता है, छोटी राइटिंग वालों के चार तीन चार सफ़ों में आ जाएगा, बड़ी वालों के आठ दस सफ़ों में आ जाएंगे, लेकिन टॉपिक ख़त्म हो जाएगा यहाँ।
सर ये
उसके बाद फिर प्रैक्टिस है हर सवाल की, वो पास पेपर में भी करेंगे, क्वेश्चन बैंक।
सर इकट्ठी लिखनी है कि अलग अलग? जैसे आप आप इकट्ठी बोलते थे ना, वो इकट्ठी लिखने की हर
क्या मतलब इकट्ठी, किसकी इकट्ठी?
नेट प्रॉफिट
तो नेट प्रॉफिट वाली वो मैंने हेडिंग बनाई थी प्रॉफिट ओवर सेल रेशो, उनकी इकट्ठी लिखनी है, फिर कॉस्ट ओवर सेल की इकट्ठी लिखनी है, फिर रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड की जो बातें हैं वो इकट्ठी लिखनी है कि ऐसे टर्नओवर में बाकी लिखोगे।
ठीक है सर।
ये डेटर की अलग लिखनी है, अब क्रेडिटर की अलग, इन्वेंट्री की अलग, ठीक है। नेक्स्ट इन्वेंट्री टर्नओवर। अच्छा अब देखो मैंने कहा था एक फॉर्मूला याद कर लो डेटर डेज वाला, बाकी खुद ही हो जाएंगे। Average debtor over credit sales into 365, ये निकलता है डेटर डेज। तो अगर इन्वेंट्री डेज होंगे तो इधर क्या आ जाएगा, एवरेज इन्वेंट्री, और इधर क्या आ जाएगा, सेल की बजाय कॉस्ट ऑफ सेल, बस सिंपल कॉस्ट ऑफ सेल। तो ये एक ही फॉर्मूला याद किया हमने पहले वाला, बाकी सारे इसकी अगली छह रेशोज जितनी भी हैं वो इसी से निकल आएंगे, ठीक है जी। शुक्र करें कॉस्ट ऑफ सेल गिवन है, फटाफट आपने क्या किया, कॉस्ट ऑफ सेल से डिवाइड कर दिया, एवरेज इन्वेंट्री करनी थी बस, ज़रा मसला जाके देखते हैं। एवरेज इन्वेंट्री ये 280 जमा 272 divided by three, two, two, two eighty opening inventories plus two seventy two closing inventory divided by two, कितना आ गया 276। ये कैसे निकला समझ आ रहा है? किसी को नहीं समझ आ रहा तो पूछ ले, मैं बता दूं। Opening debtors plus closing debtor divide by two, ठीक है। अच्छा divide by cost of sale, cost of sale कितनी है जी, 3020।
into 365, 33.3 days. ये क्या है जी? ये क्या है? 33 दिन क्या है? ये 33 दिन वो हैं जितने दिन में ये अपनी इन्वेंट्री को सेल में कन्वर्ट कर लेते हैं, यानी चीज़ खरीद के ना 33 दिन तक ये सेल कर जाते हैं, ठीक है।
इन्वेंट्री में पैसे पड़े रहे।
तो ये जितना ज़्यादा टाइम हो उतना अच्छा है ना।
नो सर।
नहीं नहीं, इन्वेंट्री को सीने से लगा के रखेंगे, खरीदेंगे को 2-3 साल रखेंगे, गल सड़ के फिर, ठीक है। ये क्या है? ये क्या है जी? इन्वेंट्री डेज क्या बताता है कि इन 33.3 days this company converts its से इस इन्वेंट्री इनटू सेल। इन, इन कितने डेज? 33.3 डेज, ठीक है। तो ये जितना लोअर उतना बेटर, क्योंकि जितना देर ये रखोगे ना, इसका डर है कि ये कहीं इन्वेंट्री ऑब्सोलीट ना हो जाए, स्लो मूविंग ना हो जाए, ये इसके अंदर लॉस ना आ जाए। इन्वेंट्री ज़्यादा देर नहीं रखते होते, तुम घड़ी देख रहे हो, तुम चले जाओ, ठीक है जी। ये हो गया डन, डन। पढ़ लें ज़रा क्या लिखते हैं। एवरेज टाइम टू, अभी इसको ना देखो, अभी इसको ना देखो, ठीक है। Average time for holding inventory, इसको इन्वेंट्री डेज भी कहते हैं, ठीक है। Average inventory over cost of sale कितना आ गया जी? थ्री सिक्सटी फाइव मल्टीप्लाई किया, 33.4 days. This ratio is an estimate of the average time that entry an inventory is held before it is used or sold. ये ज़रा अच्छी बात, ज़रा यूज़ की मैंने बात नहीं की थी। रॉ मटेरियल भी तो खरीदते हैं ना, इन्वेंट्री वो चीज़ बना के बेचने वाला हो तो वो यूज़ करते हैं, फिर चीज़ बेचते हैं, ठीक है ना। बहरहाल, बहरहाल इन्वेंट्री कितना अरसा आपने रखी बिफोर यूज़ और सेल, ठीक है। This means that on average 33.4 days are taken by entity to sell its inventory और inventory is converted into sales. ये, ये नहीं, अभी नहीं पढ़ना, ये नहीं, ठीक है, ये मैं खुद फिर लिखवाता हूँ। ये टाइम्स वाली उसके ऑपोजिट बात है ना, वो साथ एक ही बार इकट्ठी पढ़ाऊंगा, ठीक है। उसके बाद एवरेज ट्रेड डेटर्स कैसे निकले, ये भी यहाँ पर निकला हुआ है। एवरेज ट्रेड डेटर्स तो नहीं होने चाहिए थे यहाँ पे, ये गलत लिखा गया, ये ऊपर वाला लिखा गया, इसको ज़रा सही करवा दें जी, कलेक्-, कलेक्शन करा लें। ये हो सकता है मेरी गलती हो, साकिब की नहीं हो, मैंने लिखी ऐसे दिया हो, कॉपी पेस्ट किया और फिर जी बताएं। 272 rupees, 270 teacher error rupees 272 plus 280 million भी है, मिलियन में है ना काम, rupees 272 million plus 280 million divided by 2 is equal to rupees 276, ठीक है। तो ये 276 यूज़ हुआ था, ये ज़रा गलती हो गई थी, सही कर लें इसको, ठीक है जी। ओके, In a manufacturing organization there are usually three type of inventories, that is, ये बाद में देख लेंगे, वैसे कोई मसला नहीं है, बस फ़र्क सिर्फ इतना सही है। वो कह रहा है कि मैंने नहीं, एवरेज इन्वेंट्री है, cost of sale over average inventory,
सर वो every trade sir ये नीचे एवरी ट्रेड
ये ना तो समझ भी जाया करो, यही तो कहा कि गलती हुई है, एवरेज इन्वेंट्री। अच्छा, वो कहता है कि जी ये तो हो गया ना इन्वेंट्री का ओवरऑल फॉर्मूला ही है, ठीक है, कि यूज़ या सेल करने तक कितने दिन हमने इन्वेंट्री को होल्ड किया। मैन्युफैक्चरिंग कंसर्न में raw material, work in progress, finish goods, तीन तरह की इन्वेंट्रीज होती हैं, तो ये तीनों ही यूज़ हो सकती हैं। रॉ मटेरियल की इन्वेंट्री डेज देखने तो raw material over cost of material consumed कर दो, अगर वर्क इन प्रोसेस देखना है तो कॉस्ट ऑफ गुड्स मैन्युफैक्चर्ड कर दो, और अगर फिनिश गुड्स देखना है तो cost of goods sold. Manufacturing account पढ़ के आते ही हैं आप, तीन सेज होती थी ना, direct material plus direct labour prime cost plus factory overheads total manufacturing cost या फैक्ट्री कॉस्ट टोटल आ गई, उसमें से opening plus closing minus work in process की एडजस्टमेंट की तो कॉस्ट ऑफ गुड्स मैन्युफैक्चर्ड आ गया, फिर फिनिश गुड्स की एडजस्टमेंट की तो cost of goods sold. Manufacturing account पढ़ के नहीं आए? Manufacturing account raw material consumed निकल आता था ओपनिंग प्लस क्लोजिंग करके, ठीक है जी। उसके बाद डायरेक्ट लेबर, प्राइम कॉस्ट कभी लिखते थे कभी नहीं लिखते थे। उसके बाद आते थे F O H, factory overheads, number one, number two, number three, ये तीन आइटम्स थे। फिर फैक्ट्री ओवरहेड्स के अंदर फिर वो बहुत कुछ होता था, बिजली, gas, rent, depreciation, indirect labour, indirect material, सारा कुछ डाल के यहाँ पे आता था टोटल मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट। मैं फैक्ट्री कॉस्ट लिख देता हूँ ज़रा इसको, टोटल फैक्ट्री कॉस्ट या मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट। इसमें आप opening work in process add करते थे, closing work in process less करते थे, तो कॉस्ट ऑफ गुड्स, इतना कौन लिखे, कॉस्ट ऑफ गुड्स मैन्युफैक्चर्ड आ जाता था। फिर आप ओपनिंग फिनिश गुड्स एडजस्ट करते थे, closing, opening plus closing minus, तो कॉस्ट ऑफ सेल। अब वो इतनी सी बात ही कर रहा है कि अगर आपने रॉ मटेरियल इन्वेंट्री डेज निकालने हैं तो आपने एवरेज इन्वेंट्री पकड़नी है, उसको डिवाइड करना है रॉ मटेरियल कंज्यूम से।
तो दिया होगा
जी जाहिर सी बात है, और आपको ख्वाब आएगा। और अगर, अगर उसने, अगर आपने वर्क इन प्रोसेस इन्वेंट्री के डेज निकालने हैं तो आपने average work in process inventory को डिवाइड करना है कॉस्ट ऑफ गुड्स मैन्युफैक्चर्ड से, ठीक है। और अगर आपने फिनिश गुड्स इन्वेंट्री को के डेज निकालने हैं तो आपने एवरेज फिनिश गुड्स इन्वेंट्री को डिवाइड करना है कॉस्ट ऑफ सेल से। तो इसीलिए उम्मीद करें कि ये नहीं दिया होता, वो बस वही होता है जो एक आगे आ रहा था, ठीक है ना। तो इसलिए इसकी अलग से डिस्कशन कोई नहीं है ना, मैंने इसको यहाँ पे कुछ लिखने के, के लिए जो है ना कोई बात यहाँ पे छोड़ी। मतलब हर जो भी अगर कोई इस तरह की आ भी जाती है तो आपने बस वही करना है जो बता दिया, ठीक है ना। अब ये देखें, average inventory should be used in calculation when comparable data of calculation available, otherwise inventory ये चीज पता है हमें, ठीक है। अ लॉन्गर, हाँ ये इंपॉर्टेंट पॉइंट फिर आ गया। A longer than inventory average period indicates inefficiency in selling inventories और इनएफिशिएंट प्रोडक्शन प्रोसेस, ठीक है जी। तो ये इंपॉर्टेंट बात आ गई। तो ये पॉइंट वन हमने लिखा, ठीक है, कि ये क्या रेशो है जी, average time that inventory is held before it is used और सोल्ड, और पॉइंट टू सिर्फ याद। बीच में ये वाली बात सिर्फ याद रखनी है कि अगर कभी, अगर कभी वो सिर्फ इन्वेंट्री डेज की बजाय ये इन्वेंट्रीज तोड़ के दे दे तो फिर उसको ये डाटा भी तोड़ के देना पड़ेगा। तो आप रॉ मटेरियल डेज निकालने के लिए average raw material inventory divide by raw material consumed करोगे, average work in process work in process days निकालने के लिए average work in process inventory divide by CGM करोगे, कॉस्ट ऑफ गुड्स मैन्युफैक्चर्ड। और अगर, अ, फिनिश गुड्स के डेज अलग से लेने हो तो फिर average finish goods inventory divide by cost of sale, सही है। लेकिन बस इसको इतना ही याद रखना है। खैर चलें आगे। अच्छा, average time to pay suppliers मतलब क्रेडिटर डेज। अब फॉर्मूला वही आपको एक आता है, मसला ये है, आपको फॉर्मूला सिर्फ एक आता है। मसला फॉर्मूला क्या है, एवरेज डेटर्स ओवर। अब आपने अगर क्रेडिटर डेज निकालने हैं तो आता creditor days over credit purchases, तो फॉर्मूला लिखा आपने फटाफट अपने यहां पर, average creditors over credit purchases. हमारी नंबरिंग पता नहीं क्या चल रही थी, ये था, नहीं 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 नहीं, ये, ये कौन सा है नंबर 11, ये 12, ये 13 पे पहुंच गए, ठीक है ना जी। अच्छा जी, अब सवाल में हम आए, एवरेज क्रेडिटर्स, क्रेडिटर्स तो हमने फटाफट कर लिए, कितने ने, current liabilities, trade payables creditors को कहते हैं ना, 162 प्लस 153 डिवाइडेड बाय जी कितना बनता है जी, 158 डिवाइडेड बाय क्रेडिट परचेजेस। अब जो हम चले तो क्रेडिट परचेजेस नहीं थी, कॉस्ट ऑफ सेल ले लें। कॉस्ट ऑफ सेल ले लेते अगर, अगर हमारे पास इन्वेंट्री का लेजर मौजूद ना होता। बाय the way मैं ये टॉपिक आज से पहले कैश फ्लो के टॉपिक के बाद करवाता था, तो कैश फ्लो के टॉपिक में ये लेजर्स बैलेंस करने आ जाते हैं। बहरहाल ये बात समझ ना आए तो बात कल करना है, आसान सी बात। क्या मतलब, परपेचुअल सिस्टम तो पढ़ के आए हो ना, जो मैंने कहा हुआ है कि आपको एंट्रीज मैंने रिवाइज करवानी है, पता नहीं कब याद करवाएंगे आप लोग। परपेचुअल सिस्टम के अंदर इन्वेंट्री का लेजर बनता था, बोल तो दो। अच्छा, इन्वेंट्री का लेजर जो होता था उसमें नॉर्मल चार कौन सी चीज़ें होती थी? ओपनिंग स्टॉक, फिर परचेजेस, परचेजेज आती है ना इधर, कैश या क्रेडिट वाली परचेजेस इन्वेंट्री में डेबिट होती थी ना, वो कैश भी हो सकती हैं क्रेडिट भी हो सकती हैं। सवाल खामोश है तो क्रेडिट ही अज्यूम करते हैं। फिर कॉस्ट ऑफ सेल और फिर क्लोजिंग। तो अगर ये इन्वेंट्री का लेजर मौजूद है, इन्वेंट्री का डाटा मौजूद है ना, ये देखो इन्वेंट्री कितना है 280, क्लोजिंग 200, मैंने यहाँ पे लिखा 280, यहाँ पे लिखा 272, कॉस्ट ऑफ सेल भी सवाल में गिवन है 3020। तो क्या ख्याल है, परचेज निकल नहीं सकती? कितनी? 3012। अब अगर इतना डाटा ना होता, जैसे इन्वेंट्री वगैरह को ओपनिंग क्लोजिंग था, अगर ये ना होता तो यहाँ से एक आवाज़ आई थी कॉस्ट ऑफ सेल यूज़ कर लें, मजबूरी के दर्जे में फिर वो कर लेंगे, पर मजबूरी के दर्जे में, ठीक है ना। चार नॉर्मल चीज़ें हमें पता है ये होती हैं, इन्वेंट्री का ओपनिंग क्लोजिंग मौजूद है, कॉस्ट ऑफ सेल मौजूद है, तो चौथी चीज़ क्या होगी फिर लेजर में बैलेंसिंग? परचेजेस। सवाल खामोश है तो कौन सी परचेजेस? क्रेडिट। ओके, ठीक है। इसकी बहुत प्रैक्टिस है वैसे ये लेजर्स, मैं वैसे अक्सर छेड़ता तो रहता हूँ इस तरह से, चार नॉर्मल चीज़ें, चार नॉर्मल चीज़ें हमेशा हर लेजर में, ठीक है ना। तो वो तैयारी कैश फ्लो की हो रही है। खैर परचेजेस भाई हमें निकालनी पड़ी वर्किंग नंबर फलां में, ठीक है। तो क्रेडिट परचेजेस कितनी है जी? 3012 वर्किंग फलां में इंटू 365, बताएं जी 19 पॉइंट। अब ये क्या है? ये हैं इतने दिन जितने में हम अपने क्रेडिटर्स को पेमेंट कर देते हैं, ठीक है। ये जितने बढ़ें उतने बेहतर हैं, लेकिन ध्यान से ये बात करना, ये सिर्फ ये नहीं कह देना ये जितने बढ़ जाएं उतने बेहतर, मतलब जिसको पैसे देने हैं उसको जलील करो, खज्जल करो, अगली बार वो चार पांच आसपास वालों को भी कहेगा उधार देना इसको नहीं, जिसको मर्जी देना इसको ना देना, तुम्हें अगली बार बाजार से उधार नहीं मिलेगा फिर सामान, ठीक है ना। तो गुडविल है हमारी, इसलिए ये बड़ी, अ, क्रिटिकल, अ, रेशियो है। सिर्फ अन्य वाह ये नहीं कह देना हायर is better, नहीं, आप कहो कि इसमें हमने क्रेडिट टर्म्स जो हमारी एग्रीड क्रेडिट टर्म्स हैं हमने उसको कंसिडर करना होता है, फिर कोई डिसीजन लेते हैं, ठीक है। तो पढ़ के देखते हैं, निकल तो ये आई है फिगर।
Average time to pay suppliers, payables days, जिसको मैंने क्रेडिटर डेज लिख दिया है, पेएबल डेज क्रेडिटर डेज एक ही बात है। Average trade payables over purchases, ठीक है, परचेजेस कहीं निकली हुई हैं। एवरेज 158 निकाले थे हमने भी यही, तो बोलो 158 ही थे ना, चेक कर लो। परचेजेस कैसे निकली हैं जी? और ये लेजर ही बना हुआ है, तुम लोग ये 3012 ही नहीं निकाला था, बस तुम लोगों ने यही लेजर ही बनाया हुआ है। देखो ओपनिंग क्लोजिंग इन्वेंट्री का लेजर, वो इजी था, समझ आ गया। Opening closing cost of sale उठाया और बैलेंसिंग आपने परचेजेस निकाली है, बिल्कुल वही वाला, ये आंसर यही है, ठीक है। अब this ratio measures the number of days, this ratio measures the number of days it usually takes to a business to pay its supplier for purchases made on credit, ठीक है, जो कि हमारी कंपनी के केस में कितना है, 19.2 days. This means that on average 19.2 days are taken by entity to settle its trade payables. अगली बात नहीं पढ़नी, ये मैं अभी लिखवाता हूँ, तीनों की इकट्ठी हो जाएगी ना एक ही जैसी, क्योंकि मैं भी यही चाह रहा हूँ कि जैसे आपको return on capital employed, equity, asset, asset turnover की एक जैसी लाइनें थी ना कि आप सिर्फ सफ़े पे एक बार लिख लोगे तो कहोगे यार ये तो एक जैसी ही है, बस समझ भी आ गई, ठीक है ना। इसी तरह से मैं ये चाहता हूँ कि डेटर क्रेडिटर इन्वेंट्री डेज जो हैं ये एक ही बार में आपको 4-5 पॉइंट्स बोलूँगा, तो एक बार एक का बोलूँगा ना सबका वैसा ही बोला जाएगा, तो आपको आसानी से वो समझ आ जाएगी बात कि हर एक की बात एक जैसी है, बस एक दो चीज़ें ये वाली बदलनी है, ठीक है जी बेटा। हैं क्लास के बाद भी ये फरमाइश हो सकती थी। When the cost of purchase is not available, cost of sale may be used instead. कहाँ से आई थी आवाज़? किताब में आपने तो नहीं लिखी थी, कहाँ से आई थी? आपने तो नहीं लिखी थी। When the cost of purchase is not available, then cost of sale may be used instead. Average payable should be used in calculation when comparable data, ये लिख दिया हमने, पता है हमें। The ratio is interpreted, देखा यहाँ पे ये नहीं कहा जा रहा, देखो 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 यहाँ पे क्या कहा गया, longer inventory period indicates inefficiency, कम करो। Average time to collect should not be too long, कम करो। यहाँ पे क्या कह रहा है, this ratio is interpreted after taking into account the credit period allowed by the supplier. ये नहीं कहा जलील करो, ख्वार करो उसे, रुला रुला के, कज्जल कर कर के उसको पैसे दो, ऐसे करो कि अगली बार तुम्हें उधार बाजार से ना मिले। ये बात नहीं बोली उन्होंने, यहाँ पे नहीं करना, ठीक है। This is an important point.
Sir ये इंटरप्रेटेड का क्या मतलब है?
Inter, ये हम क्या कर रहे हैं इतनी देर से, इंटरप्रेट ही तो कर रहे हैं रेशियोज को, कि इस रेशियो का क्या मतलब है, ये क्या बताती है, 15% आर ओ सी ई का क्या मतलब है, ये क्या बताती है, इंटरप्रिटेशन ही तो है।
और भाई एक टॉपिक है जो आज इतना ज़्यादा आपने किया इकट्ठा।
मैंने तो सर लफ्ज़ी मतलब ही पूछा था।
और यार मैं बता रहा हूँ ना, तरीका अलग है बताने मुझे। अच्छा जी चलें। अच्छा आप देखें, इधर देखें, please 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 please. Debtor days 14.4, inventory days 33.4, creditor days 19.2, working capital days या कैश साइकिल डेज कैसे निकलेंगे? निकाल सकते हो? करो कैलकुलेटर, पकड़ो पकड़ो कैलकुलेटर। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, 14.4 प्लस 33.4 माइनस 19.2 is equal to क्या? ये डिफरेंट एग्जांपल आ गई हमारी, कहाँ गई? ये ऊपर है, है ऊपर यार, तो फिर तो मज़ा ख़राब हो जाना है सारा हमारा। चलो हम भी एग्जाम्पल से नहीं से कर लेते हैं, इंसान बनो। हाँ लेकिन एक मसला है, ये तो आप होमवर्क में करेंगे ना,
इसके बाद भी होमवर्क है, ये ज्यादती है सर।
एक ना करना होमवर्क कल कर लेना, ठीक है। वर्किंग कैपिटल एफिशिएंसी प्लीज़ बेटा। अच्छा सुनो सुनो सुनो, ये सिर्फ आपने रेशियोज कैलकुलेट करनी जब कभी दिल करे आपका। Inventory, trade receivable, trade payables given है, ओपनिंग के, क्लोजिंग के, सेल्स गिवन है नीचे, सेल्स टोटल इतनी, परचेज टोटल इतनी और कॉस्ट ऑफ सेल वार इतनी, डाटा दिया हुआ है, ठीक है। और उन्होंने कहा है calculate working capital efficiency ratios. अब देखो ये नाम भी याद रखने पड़ते हैं ना, इंशाल्लाह कल से प्रैक्टिस होगी इन बातों की, फिलहाल रेशियो सिखा लूँ जी। वर्किंग कैपिटल एफिशिएंसी रेशियोज कौन कौन सी हैं? Debtor days, creditor days, inventory days और वर्किंग कैपिटल साइकिल। आपने घर पे डेटर डेज निकाले, क्रेडिटर डेज निकाले, इन्वेंट्री डेज निकाले, ठीक है जी। कैसे निकाले आपको पता है, वो मैं निकाल के आ रहे हैं, ठीक है ना। अब चौथी रेशो कौन सी है? वर्किंग कैपिटल साइकिल कैसे निकलेगी? कैलकुलेटर पकड़ो। Average debtors, average days to collect plus inventory days minus 32.4, कितना आता है? ये 87.4 इस एग्जाम्पल के अंदर निकला हुआ है, ठीक है ना। मैं ये इसलिए यहाँ पर ले आया कि आप यही वाले पे निशान लगा रहे थे ना, वरना अगर आप रेफर एग्जाम्पल 1 ही करके चलना चाहते हैं, अब आप पता है क्या करेंगे, आप यहाँ पे जब आएंगे ना 14 में, तो यहाँ पे आपने सिर्फ यूँ लिख देना है रेफर एग्जाम्पल कौन सी है? थ्री है। Refer example three, page number seven six six. बोल रहा है कुछ कितने रह गया, कुछ कितने रह गया, लत कितने ते बांह कितने। Refer example three page seven sixty six, ठीक है जी। तो आप अब बताओ मुझे कि कैसे निकाले हैं आपने debtor days, creditor, creditor days कितने हैं? Sixty six point nine, inventory days fifty two point nine, creditor days thirty two point four is equal to eighty seven point four days, ठीक है ना। तो इसमें आपकी ज़रा रेफरेंस बदल गया है। वैसे तो आप अपने इस पुराने सवाल में भी कर सकते थे, this plus this minus this, लेकिन चूंकि वहाँ पे आप निशान लगा रहे हो, अंग्रेजी लिख रहे हो वहाँ से उठा के, तो इसलिए मैंने ये कर दिया है, वरना ये भी ठीक था। ओके ओके ठीक है। अच्छा अब इधर देखो, कमेंट शमेंट बाद में देखना, ये रेशो देखो। It indicates that on average BL needs working capital financing for 87 days. क्या मतलब 87 डेज पैसे? देखो मैं सिफर से ये, मैं बीएल हूं, मैं ये, मैं ये कंपनी हूं और मुझे ये बिजनेस शुरू करना है, ठीक है जी। मैं बीएल हूं और मुझे ये बिजनेस शुरू करना है, मुझे कम से कम सतासी दिन के लिए पैसे चाहिए सिर्फ वर्किंग कैपिटल के लिए। क्या मतलब? मेरे पास कोई पैसे नहीं है, मैंने कारोबार शुरू करना है, कारोबार शुरू करना है तो सामान लेना है, फिर वो बिकने तक पड़ा रहना है, फिर बिकना है तो पैसे आने तक पड़ा टाइम लगना है, तो कितने दिन तक पैसे मुझे नहीं आएंगे एक बार जेब से निकलेंगे तो सतासी दिन तक। ये मतलब होता है इसका, बहुत इंपॉर्टेंट रेशियो है। It indicates that on average BL needs working capital financing for, ठीक है, क्योंकि ये क्या है, ये क्या है, this is average cycle of business operation, ठीक है, फ्रॉम the time, ये, ये ऐसे है असल में, ये तो देखें जी, ये सही कर लें। This is the average cycle of business operations from the time that supplier are paid for resources they supply to the time that cash is received from customer for goods or services, ठीक है जी। ये बहुत इंपॉर्टेंट रेशियो है, the ratio, working capital ratio and the length of, इसकी इंटरप्रिटेशन इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। Working capital ratios and the, ठहर जाओ, फिलहाल तो मैंने बताया है आपको कि ये होती क्या है, ठीक है ना। इसको हाईलाइट मत करो, बेशक मैं करवा देता हूँ बाद में, लेकिन ये, ये जो है ना, ये, ये बुलेट्स नहीं है, बस ये बताया मैंने, ठीक है, ओके। अच्छा ये क्या बता रही है रेशो कि सतासी दिन के लिए फाइनेंसिंग चाहिए। अब टू पार्ट ना करो, अब बस ये आखिरी पार्ट, ये दस पंद्रह बीस मिनट जो भी है, ठीक है ना।
जी मुझे पता है, मैंने पूछा नहीं आप लोगों से, भाई ब्रेक दे देता हूँ जब करना होगा, ठीक है, खामोशी से बैठे भाई, जिसका मसला है वो निकल जाए, बेआवाज़ किसी की ना आए। ओके जी, बात कहाँ पहुँची होती है, आप बीच में फजूल बोलना शुरू कर देते हैं, जाओ निकलो चलो।
और मैंने नमाज का पूछा।
हाँ 25 पे ब्रेक होगी, रोज़ होती है एफ ए आर टू वालों को, और हम पहुँच जाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह डेढ़ बजे। अच्छा जी, it indicates that on average B L needs working capital financing for 87 days, ठीक है। The working capital ratios and the length of cash cycle should be monitored over time. The cycle should not be allowed to become unreasonably high, ठीक है, in length with a risk of over investment और अंडर इन्वेस्टमेंट इन वर्किंग। कहता है जी बहुत ज़्यादा भी हो जाए ना वर्किंग कैपिटल डेज तो मतलब हमारे पैसे ज़्यादा अरसा वहाँ फंसे रहते हैं, बहुत कम भी हो जाए तो भी मतलब, अ, पैसे ज़रा मतलब कम वर्किंग कैपिटल डेज कम आ जाए ना तो थोड़े अरसे के लिए पैसे अरेंज करके लाएँगे हम कहीं से। मुझे सतासी दिन के लिए पैसे चाहिए, मैं कहता हूँ जी मैंने एक लाख से कारोबार शुरू करना है, मैंने एक लाख का सामान ख़रीदना है और बेचना है, तो मैं एक लाख अगर मेरे पास से मांगूँगा तो किस, कितने दिन के लिए मांगूँगा? सतासी दिन के लिए, क्योंकि मुझे पता है सतासी नब्बे दिन के लिए मांगूँगा कि जी इतने अरसे में पैसे आ जाएँगे, लाख इससे मांगा है, सामान लेकर मैंने बेच दिया है, वापस आया एक लाख बीस हज़ार, अपना बीस हज़ार जेब में रखूँगा, लाख इसका वापस कर दूँगा। तो ये है ज़रूरत वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट, ये इसको कह रहे हैं, ठीक है ना। तो मुझे कितने अरसे के लिए वर्किंग कैपिटल चाहिए? सतासी दिन, ठीक है ना। तो वो ये कह रहे हैं कि इसको, अब ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नंबरिंग बाद में, नंबरिंग बाद में क्या है जी, working capital ratios and length of cash cycle should be monitored over time, ठीक है। The cycle should not be allowed to become unreasonable in length with the risk of over investment और under investment in working capital, ठीक है। अब पॉजिटिव
इन्वेस्टमेंट का क्या मतलब ओवर इन्वेस्टमेंट।
ओवर इन्वेस्टमेंट का ही तो मतलब बता रहा हूं कि आपने इसको अगर हाई कर लिया ज़्यादा, मतलब आप कहते हो 120 दिन तक पैसे चाहिए, अनरीजनेबली हाई कर लिया ना, तो इसका मतलब आप ओवर इन्वेस्टमेंट वर्किंग कैपिटल में करके रखोगे। क्या मतलब? आप ये पैसे अरेंज करोगे 120 दिन के लिए सिर्फ वर्किंग कैपिटल के लिए, हालांकि आप इसको बेहतर मैनेज करते तो ये आप पैसे सतासी भी नहीं, आप, मैं तो कहता हूँ 60 दिन के अंदर इसको लेकर आएँ और बाकी जो 60 दिन है उस पैसे को कहीं और इस्तेमाल करें, दोबारा से उसको यूज़ कर लें। ओवर इन्वेस्टमेंट इसको छोड़ें बहरहाल, फिलहाल अनरीजनेबल नहीं होना चाहिए, इसको हमने ये बात की। अब positive working capital cycle business balances, अब positive working capital cycle balances incoming and outgoing payments to minimize net working capital and minimize free cash flows, maximize free cash flows. क्या मतलब? ये जितना कम हो रहा है इसका मतलब हम, हम जल्दी पैसे को वापस ले आते हैं, ठीक है। फ्री कैश फ्लोज का मतलब क्या होता है? वैसे कभी किसी ने सो-, सोचा ये बात में, maximise free, free cash flows का मतलब क्या है?
उधार लेना ना पड़े।
नहीं, फ्री कैश फ्लो का मतलब होता है मैंने आपसे जो चीज़ उधार पे ली है उसके पैसे आपको सिर्फ देने हैं चीज़ के, मैंने इंटरेस्ट तो नहीं देना। तो आपने मुझे जो पैसे दिए हैं फ्री नहीं दे दिए, फिर चीज़ दे दी मुझे। एक है बैंक से सौ रुपये लोन लूँ और फिर उससे चीज़ खरीद के बेचूं तो बैंक ने इंटरेस्ट भी लेना।
और उस पर जी।
एक यह है कि अहमद से सौ रुपये पकड़ूं और उसे कहूँ तुम्हें कुछ अर्से में वापस सौ रुपये ना पकड़ूं, इससे चीज़ ले लूँ कोई, यार ये मार्कर मुझे तुम दे दो, सौ सौ रुपये का मार्कर है, ये मैं आगे बेचता हूँ, मेरे पास एक ग्राहक है, तुम्हें जो है मैं दस दिन पंद्रह दिन बीस दिन महीने बाद पैसे वापस कर दूंगा। तो इसने कोई इंटरेस्ट नहीं लेना, मैंने सौ रुपये की चीज़ से ख़रीदी और आगे बेच दी, मुझे एक सौ बीस आ गए, अपना बीस रख के सौ वापस कर दिए। तो क्या था, फ्री कैश फ्लो था या नहीं था, बगैर कॉस्ट के, ठीक है। खैर छोड़ें इसको। Positive working capital cycle balance incoming and outgoing payments to minimize net working capital and maximize free cash. Free cash. For example, a company that pays its suppliers in 30 days but takes 60 days to collect its receivable has a working capital cycle of 30 days. The 30 day cycle usually needs to be funded through a bank operation line, and the interest on this finance is carrying cost that reduces the company's profitability. वो क्या कह रहा है यहाँ पे, वो यही बात कर रहा है, ठीक है, कि भाईजान आपने 30 दिन में किसी को पैसे देने थे, मतलब इससे मैंने चीज़ खरीदी है उधार पे, भाईजान आपको 30 दिन में पैसे मिल जाएंगे, और इसको मैंने बेची है उधार पे, इसने मुझे कहा है आपको 60 दिन में पैसे मिलेंगे, इसका मतलब 30 दिन बाद इसको तो पैसे देने हैं ना मैंने, और बोलो इसको पैसे देने हैं ना, क्योंकि मुझे आगे से 60 दिन बाद पैसे आने हैं, तो 30 दिन बाद इसको तो पैसे देने हैं। अब ये वाले पैसे मैं कहाँ से लूँगा, मैं बैंक की तरफ चला गया, बैंक ने मुझे ये पैसे जो एक महीने के लिए उधार दिए, जब इधर से आएंगे तो बैंक को वापस कर दूंगा मैं, लेकिन एक महीने का इंटरेस्ट तो पड़ गया ना मुझे, ठीक है। तो ये 30 दिन क्या है, वर्किंग कैपिटल, ये वर्किंग कैपिटल को मैंने अरेंज करना होता है। अब ये 30 दिन की रिक्वायरमेंट मैंने अरेंज करनी है, एक महीने का इसने उधार दे दिया, लेकिन मेरी चीज़ 2 महीने बाद पैसे लेके आएगी, तो फिर एक महीने पहले इसको जो पैसे देने हैं वो कहीं ना कहीं से अरेंज तो करूंगा ना, वो वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट है, ठीक है। तो ये जितना कम होगा कंपनी जो सप्लाई, आगे वही एग्जांपल लिखी थी, ठीक है। तो positive working capital balances incoming and outgoing payments to maximize net working capital and minimize free cash flows. ये मैं सजेस्ट करूंगा कि ये पॉइंट लिखो भी सही और इनको एज it is याद करने की कोशिश करो, ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, जितना मैं हाईलाइट कर रहा हूँ ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, ये आपके कई जगह पे इस्तेमाल हो सकते हैं, ठीक है। Growing businesses require cash and being able to free up cash by shortening working capital cycle is the most inexpensive way to grow sophisticated. Growing businesses require cash and being able to free up cash by shortening working capital cycle is the most inexpensive way to grow. Sophisticated buyers review closely a target working capital cycle, but because it provides them an idea of management. ठीक है जी, ये ज़रा रहने ही दें बस, ठीक है, ये पॉइंट। तो पॉइंट वन आ गया, पॉइंट वन आ गया, ठीक है। उसके बाद बस इसको रहने दें, ये लिखें पॉइंट टू, पॉइंट थ्री, और बस, ठीक है जी। अब चूँकि टाइम हो गया ख़त्म, मैं नई रेशो शुरू नहीं करता। अब माजरत के साथ फिर कल हाफ लेक्चर लिक्विडिटी रेशो पे होगा और हाफ लेक्चर में हम I S eight, I S one करेंगे। परसों हाफ लेक्चर में, अ, सॉल्वेंसी रेशोज होंगी, वो थोड़ी सी रह जाती हैं, और हाफ लेक्चर I S eight, ठीक है। तो हमारा रेशोज का टॉपिक अब बढ़ गया आगे, लेकिन ईद से एक दिन पहले तक उम्मीद तो है कि मैं रेशोज ख़त्म कर पाऊँगा। अच्छा आप सुन लें, मैंने बुक्स बंद करने का नहीं बोला है प्लीज़, और आवाज़ नहीं आनी चाहिए किसी की, जिसकी आवाज़ उसे बिरयानी नहीं मिलेगी। अब बोलो, अब बोलो, बोलो, साकिब को बुलाओ, साकिब को नाम नोट करने हैं। आवाज़ कोई ऐसे भी ना, मैं बिल्कुल भी किसी को, किसी के दिल में भी ना आए बोलने की आवाज़, सांस ले लें बस। ये बोला है ना, कौन बोला है? तुमने क्यों बताया कि अरसलान बोला है? अरसलान हो गया, दो, दो, दो तो बच गई बिरयानी है, दो बच। और बोलो, और कौन बोल? चुप रहेंगे ना प्लीज़, आगे पाँच से सात मिनट दस मिनट चुप रहें। मैंने इसको कंक्लूड करना है अभी, ये रेशो ख़त्म करनी है अभी, रजिस्टर ना बंद करो। मैंने सिर्फ ये कहा है करंट रेशो, क्विक रेशो, ये दो रह गई, और उसके बाद सॉल्वेंसी रेशो में डेट इक्विटी रेशो और एक इंटरेस्ट कवर रेशो, ये रह गई है, बाकी कोई नहीं रेशोज रह गई, यानी टोटल रेशोज चार रह गई हैं। लेकिन अभी ये रहती हैं, वर्किंग कैपिटल रेशो में तीन छोड़ के भी आया हूँ, ठीक है ना, वो टर्नओवर वाली हैं। वो कैसे हैं भाई, बड़ी सादा सी बात है, इधर देखना ज़रा, मज़ा आ जाएगा आपको। ये क्या है, डेटर डेज। कैसे कैलकुलेट करते हैं? Average debtor over credit sales into 365। अब मैं कहता हूं इस रेशो को कर दो टर्नओवर। क्या कर दो? मतलब क्रेडिट सेल्स को ले जाओ ऊपर, एवरेज डेटर को ले आओ नीचे, मल्टीप्लाई किसी से नहीं करना। टर्नओवर रेशो आपको बताया था टाइम्स में आंसर देती हैं, ठीक है ना। तो यही वाला डाटा यूज करो, 171 डेटर है ना, ये है, पर 365 नहीं करना, ठीक है। जरा चेक करते हैं, डेटर टर्नओवर रेशो निकालने आ गया हूं मैं। देखो मैंने कहा था एक रेशो सिर्फ याद करनी है, कौन सी? Average debtor over credit sale. ये भी इसको देख के बन गई, ये भी इसको देख के बन गई, और अब अगली तो वैसे ही इसी को उल्टाना है, तो ये बनी हुई है तो इसको उल्टाना है, एंड सो ऑन, ठीक है। याद एक ही करनी है। अच्छा जी बच्चों, क्रेडिट सेल्स 43 और सब कुछ निकला हुआ है ऑलरेडी, is equal to twenty, twenty five point two times. अच्छा अब मेरा, मेरा सवाल, debtor days one, debtor days 14 थे, हमने कहा ये जितने कम हो उतना बेटर है। ये है डेटर टर्नओवर, ये भी जितना कम हो उतना बेटर है। हो नहीं सकती ये बात, मेरी बात सुने, आपने रेशो उल्टा दी है। अगर आपने रेशो उल्टा दी तो डिसीजन रूल कैसे सेम रह सकता है?
ये हो नहीं सकता। अब वजह क्या है, है क्या चीज, ये तो मैं बताऊंगा आपको इंशाल्लाह अभी, लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि ये हो नहीं सकता कि आपने रेशो उल्टा दी है और अभी भी डिसीजन रूल सेम रहेगा। यहां पे लोअर is better था तो यहां पे लोअर is better हो, ये हो ही नहीं सकता क्योंकि आपने रेशो उल्टा दी हुई है। अब हो क्या रहा है, यहां पे हमने कहा है हमारे डेटर्स चौदह दिन में पैसे दे देते हैं, या यूं कहें हम चौदह दिन में डेटर्स से कैश कलेक्ट कर लेते हैं, या यूं कहें हम चौदह दिन के अंदर डेटर्स से डेटर्स को कैश में कन्वर्ट कर गए। ये है डेज। ये कह रहे हैं इस रेशो के अंदर कि हम एक साल में, जितने अरसे के ये प्रॉफिट लॉस है, एक साल में हम पच्चीस दफा डेटर्स को कैश में कन्वर्ट करते हैं। एक साल में पच्चीस दफा डेटर्स हमें कैश देकर जाते हैं। चौदह दिन में डेटर्स कैश देकर जा रहे हैं, ये दस दिन हो जाए तो बेहतर है। पच्चीस दफा साल में देकर जा रहे हैं, ये छब्बीस सताईस अट्ठाईस दफा हो जाए तो बेहतर है कि नहीं है, ठीक है ना। तो ये इस तरह से था। तो टर्नओवर रेशियोज मैं नॉर्मली करवाया नहीं करता, लेकिन कैलकुलेट करवा रहा हूँ आपको आज, क्योंकि आज संडे पे आप लोग आए हैं, ऐसे तो नहीं होता। मतलब मैं कहता हूँ बस इसको उल्टा के कर लेना घर पे, तो करते हैं ना। अभी सामने रेशियोज पड़ी हैं जी। एवरेज इन्वेंट्री डेज थर्टी थ्री, क्या मतलब तैंतीस दिन में हमारी सेल में इन्वेंट्री कन्वर्ट हो जाती है। ये टाइम्स में क्या बताएगी कि कितनी दफा सेल में कन्वर्ट होती है साल, ठीक है। क्रेडिटर डेज, कितने दिन में क्रेडिटर को पेमेंट करते हैं, ये एक ही रेशो में हम दो बार, अगर उसने सिर्फ डेज भी मांगे हो ना तो हम उसी रेशो को उल्टा के टाइम्स निकाल के साथ रोब झाड़ सकते हैं उसको एक ही लाइन के अंदर, साथ ही टर्नओवर बता दें, ठीक है। कितने दिन में डेटर्स पैसे देते हैं, कितनी दफा साल में देते हैं, कितने दिन में सेल्स में इन्वेंट्री कन्वर्ट हो जाती है, कितनी दफा साल में कन्वर्ट होती है, कितने दिन में क्रेडिटर्स को पे करते हैं, कितनी दफा साल में पे करते हैं, ये टर्नओवर, ठीक है। लेकिन ये जल्दी से कैलकुलेट करवाओ, डाटा ऊपर गिवन है, डाटा गिवन है। कॉस्ट ऑफ सेल्स कितनी है, three zero one two, three zero, अच्छा वो ऊपर वाला है, sorry, three zero two zero divide by ten point, अब मतलब समझ आ रहा है, हमारी इन्वेंट्री उन्नीस तैतीस दिन में से, यार दरवाजा बंद कर दे थोड़ी देर भाई, भाई दरवाजा बंद कर दे, थोड़ा वेट कर, चल चल, या अंदर आ जाए, ऐसे दरवाजे में खड़ा है यार। इन्वेंट्री तैतीस दिन में सेल में कन्वर्ट होती है या दस दफा साल में सेल में कन्वर्ट होती है, ठीक है। मुझे पता है तुम लोगों को मैसेज मिल गया है, मुझे पता है तुम लोग बिरयानी के लिए जल्दी आए हो, इनको बुलाया था बेचारे कब से वेट कर रहे हैं, बहुत माजरत। अच्छा जी, क्रेडिटर टर्नओवर भी निकलवा दो, डाटा एक ही बार, सिर्फ वही बात, एक फॉर्मूला याद किया, ठीक है जी। Three zero three zero one two divide by one fifty ठीक है जी, ओके डन। ये हो गए जी सारी रेशोज वर्किंग कैपिटल की, और कोई भी नहीं। बस debtor days, creditor days, inventory days, फिर साइकिल जिस पे जाके जा, जिसके बैठ के घर जाना है जिस पे, फिर debtor turnover, inventory turnover, creditor turnover. अब जब इंटरप्रिटेशन करनी हो, इंटरप्रेट करना हो अहमद, तो डेटर डेज कहे ना, तो ये रेशो तो निकाली हुई होगी ना, उसने नहीं मांगी टर्नओवर रेशो, तो कैलकुलेटर पास तो है ना, सिर्फ इसको उल्टा के चेक करो कितने टाइम्स बनता है। रोब डालने के लिए यूँ लिख दोगे, अब लिखो जो लिखना है जो छुट्टी से पहले। आखिरी बात, आखिरी बात, आखिरी बात, हाँ वो डेटा वो जहाँ पे लिख रहे थे पॉइंट नंबर वन, डेटर डेज के आगे लिखो, डेटर डेज के आगे जाके लिखो, इधर इधर ये यहाँ पे लिखो, ये 14.4, इधर देखो जरा, और 25.2, ये मैंने इकट्ठे बताने हैं अब एक ही रेशो में, बाकी सब कुछ वही सेम है, लेकिन ये मैंने इकट्ठा बताना है, ठीक है ना। अब मैं कैसे बताऊंगा वो सारी बात लिख के ना, this means debtors of A L, debtors of A L are converted into cash या पे कैश जैसे भी लिख लें, are converted into cash in, in 14.4 days और 25.2 टाइम्स। ठीक है जी, एक ही जुमले के अंदर मैंने दोनों बातें कर दी। वो टाइम टाइम ये होता है, ये पॉइंट वन है हमारा, ठीक है। The ratio is telling that debtors of AL are converted into cash in 14 days और are converted into cash 25.2 times in a year. ये दोनों बातें हैं। और ये पूरी बात लिखता हूं, और कन्वर्टेड इनटू कैश दोबारा इस तरह करके, और कन्वर्टेड इनटू कैश कितनी दफा जी, 25.2 times in a year. Done जी। यही बात यहां पे लिखी हुई थी और यही फॉर्मूला लिखा हुआ था, बस उल्टा के, ठीक है। ये 25.2 टाइम्स इन अ ईयर, वही बात लिखी हुई है जी। ये लीजिएगा, ये लीजिएगा, ठीक है। अब इसी तरह से हमने अगली दो रेशोज का भी लिखना है, लेकिन जाहिर है मैं लिखवाऊंगा, ऐसे तो मैं जाने दूंगा, बस एक मिनट की बात है। इधर देखें, ये पॉइंट प्लीज, बिरयानी नहीं मिलनी यार, टाइम नंबर नोट करो, नाम नंबर नोट करो, जो बोले, जो बोले बेटा आपकी बिरयानी चली गई, बेटा बे-, बे-, बिरयानी चली गई आपकी बिरयानी, बेटा आपकी बिरयानी खत्म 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 खत्म।
तो आपसे चुप तो दो।
इसकी तो पक्की नहीं है। अच्छा प्लीज नमाज में टाइम कम है, प्लीज। ये समझ आ गई कैसे लिखना है? ये वाला पॉइंट, ये वाला पॉइंट सारे उसमें कवर हो गए, ठीक है। और फिर आपने दूसरा पॉइंट ये लिख लेना है। डन हो गया। अब इधर देखो जरा, आसानियां देखो। ये लो जी, ये जी इन्वेंट्री डेज हैं, इन्वेंट्री होल्डिंग पीरियड भी इसे कहते हैं। बाकी बारीकियां शारीकियां बताऊंगा, पर्चे में क्या आए तो क्या करना है, सिर्फ वर्किंग कैपिटल के तो कौन सी रेशियो, ये सारी बातें ये हो जाएंगी इंशाल्लाह, ठीक है। This means inventory of A L, this mean, इसी जुमले को मैं चेंज कर रहा हूं, inventory of A L, inventories कर लो, आगे आर लिखा हुआ है, inventories of A L are converted into sales, cash नहीं, into sales in, in, in 33.4 days, और inventories are converted into sales 10.9 times in a year. Okay, point one ये हो गया, पॉइंट टू ये साथ लिख लोगे, बस सारी बातें बीच में कवर हैं। और last but not the least, सारे एक जैसे हैं ना, कुछ तो खुद हिम्मत कर लेना। इधर देखो, this means creditors of AL are paid, are paid, हाँ, या कन्वर्टेड इनटू कैश भी हो सकता है, इसमें आर कन्वर्टेड लिख लो, लिख लो, आपको एक जैसा नहीं लिखा हमने। आर कन्वर्टेड यानी इसका मतलब पेड होता है, आर पेड ही ज़्यादा बेहतर है यार। आर पेड इन कैश इन कितने डेज, 19.2 डेज, और are paid in cash, are paid in cash 20, uh, कितने टाइम्स, 19.1 टाइम्स, 19 टाइम्स या 19.1 टाइम्स इन अ ईयर। ये पॉइंट वन हो गया और ये वाला पॉइंट टू, बस डन। वर्किंग कैपिटल वालों में अखीर हुई पड़ी थी, वो सारे पॉइंट आपने याद करने हैं, बड़े इंपॉर्टेंट भी थे, ठीक है। तो ये जी अब जाते ये पिक्चर लें और साथ साथ मेरी बात सुनते रहें, पिक्चर तो ली जाएगी ना वैसे ही, मेरी बात सुनते रहें साथ साथ। असल तो सबसे पहले प्रॉफिटेबिलिटी रेशियोज हमने आज सीखी, जिनके अंदर भाई खामोशी से सुने please. Profit over sale ratio थी, 3 थी उसके अंदर। फिर एक्सपेंस ओवर सेल रेशियो 3 तरह की थी। फिर return on capital employed, return on equity, return on asset, asset turnover, ये टोटल 10 रेशियोज थी। मैं हर रेशियो की इंटरप्रिटेशन कल देखूंगा, 5 5 6 6 पॉइंट सारे के थे। फिर उसके बाद वर्किंग कैपिटल एफिशिएंसी रेशियोज शुरू हुई, ये 7 रेशियोज हैं total, debtor days, creditor days, inventory days, working capital cycle और फिर डेटर क्रेडिटर इन्वेंट्री का टर्नओवर। तो इफेक्टिवली 4 ही हुई।
डेटर डेज को टर्नओवर में बता रहे थे, क्रेडिटर डेज को टर्नओवर, ठीक है ना। तो इनके बारे में हर एक के बारे में दो दो लाइनें थी, दो दो लाइनें थी। और वर्किंग कैपिटल, ये जो वर्किंग कैपिटल साइकिल है इसके अंदर ज़्यादा ज़्यादा लाइन्स थी, ठीक है, एक और इंपॉर्टेंट भी थी, दो और तीन, पढ़ इनको भी लेना, ठीक है। आगे सिर्फ चार रेशोज रहती हैं, कोई पता नहीं कल कल ही चार हो जाएं मंडे को, कोई पता नहीं हाफ लेक्चर में ये चार करके फिर हम I S eight करते रहें या थ्योरी करते रहें, क्योंकि अब ये तीनों चीज़ें साथ साथ चलनी है। I S one की थ्योरी रहती है और एम सी क्यूज़ वगैरह, I S eight और ये रेशोज, ये बड़ी इंपॉर्टेंट रेशोज हैं। अगली ये सबसे इंपॉर्टेंट रेशो ही कल करवानी है मैंने। अल्लाह हाफिज़।